क्या आपने कभी ऐसे व्यक्तियों को देखा है जो अकबार पढ़ने और दूर स्थित वस्तू को देखने के लिए चश्मे का प्रयोग करते हैं ऐसे बहुत सारे लोग आपको अपने आसपास मिले होंगी जो अकबार पढ़ने के लिए या कोई भी किताब पढ़ने के लिए दूर की चीज देखने के लिए चश्मे का उपयोग करते हैं लेकिन आपने यह सोचा है कि यह व्यक्ति अकबार पढ़ने वदूर स्थित वस्तु को देखने के लिए चश्मे का प्रयोग क्यों करते हैं? वीडियो को रोके और इसके बारे में सोचे इस तरह के व्यक्ति चश्मी का प्रयोग इसलिए करते हैं क्यूंकि वे पास वद दूर स्थित वस्तु को सूसपश्ट नहीं देख पाते हैं क्यूंकि उनकी आखों की समंजन शम्ता कमजोर हो जाती है जिससे अभिनेत्र लेंस फोकस दूरी को विवस्तित समायोजित नहीं कर पाता है इसलिए प्रतिभिम रेटीना पर नहीं बानता है जिससे वे वस्तु को सूसपश्ट नहीं देख पाते हैं और इसे हम दृष्टी दोश कहते हैं हमने पिछली कक्षा में समंजन शम्ता का अध्यन तो करी चुके हैं चलिए उसे एक बार दोहरा ले अभिनेत्र लेंज की वे शम्ता जिसके कारण वे अपनी फोकस दूरी को समायोजित कर सकता है उसकी समंजन शम्ता कहलाती है यहां मनश्य की आखों में मुख्यता तीन प्रकार के दृष्टी दोश होते हैं निकट दृष्टी दोश दूर दृष्टी दोश और जरा दूर दृष्टी दा चलि हम सबसे पहले पहले प्रकार के दृष्टी दोश को समझने की कोशिश करते हैं जिसे हम निकर दृष्टी दोश कहते हैं और अंग्रेजी में से मायोपिया भी कहा जाता है क्या कभी आपने अपने ऐसे दोस्तों को देखा है? जो पास की चीजों को सपश्ट रूप से नहीं देख पाते हैं जिन्हें अपनी कॉपी या किताब पढ़ने में दिक्कत होती है चलि अब दूसरी स्थिती के बारे में बात करें क्या आपने कभी ऐसे व्यक्तियों को देखा है, जो पास की चीजों को तो सपश्ट देख सकते हैं, किन्तु वे दूर के वस्तों को देखने के लिए चश्मे का प्रयोग करते हैं। आपने अपनी कक्षा में अपने कुछ ऐसे सहपाथी देखे होंगे जो कक्षा में अंतिम बेंच पर बैठते हैं, उन्हें वहाँ बैठने पर बोट का लिखा हुआ, अक्षर समझ नहीं आता है. यह एक परकार का दृष्टी दोश होता है, जिसे हम निकट दृष्टी दोश कहते हैं. निकट दृष्टी दोश में आप पास की चीज़े तो सपष्ट देख पाते हैं, किन्तु आप दूर के वस्तूओं को सपष्ट नहीं देख पाते हैं. क्या आप जानते हैं कि इस तरह के लोगों के साथ ऐसी समस्या क्यों होती है? जैसा कि हम जानते हैं कि समाने मनुष्य का दूर बिंदू अनंत होता है हम दूर बिंदू के बारे में पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं कि वह दूर तम बिंदू जहां तक आप किसी वस्तू को सू स्पष्ट देख सकते हैं उसे दूर बिंदू कहते हैं यदि आपकी आँखे स्वस्त है तो प्रतिबिम रेटीना पर बनता है और आप वस्तू को स्पष्ट देख सकते हैं चलिए इस चित्र के मादग्यमसे से समझने की कोशिश करते हैं स्वस्ते आखों के लिए दूर बिंदू O डाश पर है किन्तु निकर द्रिष्टी दोश्युक्त आखों का दूर बिंदू O पर है निकर द्रिष्टी दोश्युक्त आँखों में दूर बिंदू अनन्थ से पास में होता है अर्थात अनन्थ से आँखों की तरफ विस्थापित हो जाता है दूर बिंदू के विस्थापित होने के कारण अभिनेत्र लेंस की वक्रता बढ़ जाती है और अभिनेत्र लेंस मोटा हो जाता है इस कारण अभिनेत्र लेंस की फोकल दूरी भी घट जाती है इसलिए प्रतिबिम रेटीना से पहले बनता है और व्यक्ति वस्तू को नहीं देख पाता है क्या आप जानते हैं इस प्रकार के दोश को किस प्रकार सही किया जा सकता है? हम निकट दृष्टी दोश को सही करने के लिए After Lens का प्रयोग करते हैं हम After Lens अत्वा औपसारी Lens के वारे में पिछले अध्याई में पढ़ चुके हैं After Lens किरनों को औपसारित करता है पहले चित्र में निकट द्रिष्टी दोश युक्त आखें है और दूसरे चित्र में अफ्तर लेंस लगाया गया है निकट द्रिष्टी दोश को सही करने के लिए जब निकट द्रिष्टी दोश युक्ति व्यक्ति अफ्तर लेंस का प्रेयो करते हैं तो यह लेंस इससे गुजरनने वाली किर्णों को अपसारित कर देता है और यह प्रतिबिम्ब को रेटीना पर बनाने के लिए फोकुस दूरी को भी बढ़ा देता है इसलिए निकट द्रिष्टी दोश युक्ति व्यक्ति अफ्तर लेंस की सहायता से दूर वस्तू को सूस पश्ट देख सकते है चलिए एक बाद और आले कि हमने इस टॉपिक में क्या क्या पढ़ा